What is up, what is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है शिवम एंड आज हम बात कर रहे हैं इस एक कैटेगरी की, जिस कैटेगरी के जो कॉइन्स हैं, क्रैश हो या बुल मार्केट हो। देखो बुल मार्केट में तो सब चीज़ें धुरंधर ही होती हैं, बट क्रैश हो तो भी ठीक ठाक रिटर्न्स दे जाते हैं, ऐसे नहीं तो वैसे। तो आज हम उस कैटेगरी की बात कर रहे हैं गाइज, और वो कैटेगरी है guesses gaming, gaming and metaverse. तो स्पेसिफिकली गेमिंग में कुछ टॉप कॉइन्स की बात करेंगे, बट बात करेंगे कि ये क्यों ऐसा है कि मार्केट डंप्स में भी गेमिंग के कॉइन्स ऐसे नहीं तो वैसे जो मैं बोल रहा हूँ रिटर्न्स हमें जो है दे जाते हैं। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पे, और स्क्रीन पे जाने के लिए यहाँ पे let me share आप लोगों के साथ। तो यहाँ मैं आपको पहले एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आप लोग अगर नोटिस करोगे तो टेलीग्राम पे जो है आपको ऑडियो मैसेजेस, मैंने आज सुबह जैसे फंडामेंटल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स या क्रिप्टो में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है या मैं किस तरह से उसकी तरफ सोचता हूँ, वो सब मैंने शेयर किया। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो टेलीग्राम पे एक्सक्लूसिवली शेयर हो रही हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन मिलेगा, ज़रूर टेलीग्राम आप चेकआउट करें। एंड और भी अगर आप मेरे तक रीच आउट करना चाहते हैं, काफ़ी सारे लोग हैं जो बात करना चाहते हैं, तो ट्वीट करें मेरे पे, Twitter का मैं हमेशा रिस्पॉन्स जो है देता हूं। तो चलिए चलते हैं गेमिंग पे और गेमिंग के कॉइन्स की बात करते हैं। तो पहले तो गाइस समझ लेते हैं कि गेमिंग के जो कॉइन्स हैं वो अच्छा क्यों परफॉर्म करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल देखो, बुल रन में तो सब ऊपर ही जाता है, ऑटोमेटिक सी चीज़ है, क्योंकि बिटकॉइन ऊपर जा रहा है, क्रिप्टो मार्केट की पूरी मार्केट की जो मार्केट कैप है वो भी काफ़ी ऊपर जा रही है। एंड उसके साथ साथ गेमिंग, मेटावर्स, NFTs, ये सब कंपैरेटिवली जो है अच्छा परफॉर्म करते हैं, क्योंकि अभी के लिए पूरी क्रिप्टो मार्केट में दो बड़े यूज़ केसेस जो हैं वो निकल कर आए हैं। वो दो बड़े यूज़ केसेस क्या हैं, यहाँ पीछे बुलबुले खोल देते हैं। दो बड़े यूज़ केसेस, एक आ रहा है डीफाई का, दूसरा आ रहा है गेमिंग, मेटावर्स, एनएफटी ओनरशिप वाली साइड से एंड एंटरटेनमेंट साइड से, राइट। तो ये दो चीज़ें निकल कर आ रही हैं। पर अगर हम गेमिंग की स्पेसिफिकली यहाँ बात करें तो गेमिंग में देखो क्या होता है, काफ़ी सारे लोगों के लिए entertainment is value, is utility, क्योंकि लोगों को एस्केपिज्म चाहिए, इसलिए गेम्स चलती आई हैं, इसीलिए लोग बाहर चल के एक एक पार्ट बड़ा, उनकी ज़िंदगी का एक बड़ा पार्ट काम होता है, दूसरा बड़ा पार्ट खेल होता है। क्यों? क्योंकि ये एज ह्यूमन बींग्स हम लोगों को अलग अलग चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो gaming as a field, general field की बात कर रहा हूँ, सिर्फ क्रिप्टो फील्ड की नहीं, is huge, already multi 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 billion dollar industry है। एंड उसमें भी यहाँ पे लोगों का जो जो एक एक फैन बेस्ड इमोशन होता है गेम की तरफ, वो गेम को खेलने वाले अच्छे खिलाड़ियों की तरफ, चाहे वो ई स्पोर्ट्स हो चाहे वो, बहुत ही ज़्यादा होता है। अब हम धीरे धीरे देख रहे हैं कि क्रिप्टो में अच्छे लेवल की गेम्स यहाँ पे आ रही हैं।
एंड एक अच्छा एंटरटेनिंग इकोसिस्टम प्रोवाइड करने वाली गेम्स जो हैं यहाँ पे आ रही हैं। तो गेमिंग में कुछ टॉप कॉइन्स हैं, आपको पता ही होगा, माना Decentraland which is what, it's a metaverse जो कंप्लीटली जो है डिसेंट्रलाइज्ड है, यहाँ पे डाओ के थ्रू चलता है, यहाँ पे लैंड है, वो सारी चीज़ें हैं। Axie है, सैंड है, गाला है, ये तो टॉप हो गए, राइट। इसमें स्पेसिफिकली अगर हम बात करें गाइज, ऐसे कौन से कॉइन्स होते हैं जो क्रैश में ज़्यादा चलेंगे, मेरा ऐसा मानना है क्रैश में एंड जब मार्केट नेगेटिव है तब rather than something like Enjin या Seedify जो जो कि एक प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे जो खुद एक गेम है या एक गेम स्टूडियो है वो बेटर कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसका टोकन एक कांस्टेंट यूज में रहता है। तो आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ, Axie इन्फिनिटी की बात करते हैं। Axie इन्फिनिटी खेलने के लिए आपको Axie चाहिए, आप SLP जीतते हो तो SLP भी यूज होता है, Axie AXS token भी यूज होता है। Now AXS token use होता है आपका Axies खरीदने के लिए और वो सब चीज़ों करने के लिए, राइट। तो अगर मैं ये दोनों टोकन्स को देखूं, बुल हो या बेयर हो, अगर मैं गेम खेल रहा हूं मेरे को ये दोनों टोकन्स की जरूरत है। तो अगर मेरे पास इनमें से कोई एक चीज़ खत्म हो जाती है, मैं क्या करूंगा, बुल या बेयर? मैं जाऊंगा और मैं खरीदूंगा और मैं गेम खेलूंगा। क्यों गेम खेलूंगा? अगर मुझे ज़्यादा पैसा देके भी खरीदना पड़ जाए, मेरे लिए वो गेम जो है प्ले टू अर्न है इस केस में, that is making a lot of money for me. So that's a very very important thing, right. तो यहाँ पे थोड़ा सा फर्क पड़ता है नेटवर्क वर्सेस प्लेटफॉर्म में, या रादर गेम वर्सेस प्लेटफॉर्म में। अब ऐसा ही एक और प्रोजेक्ट मैंने आप लोगों के साथ जो है शेयर किया था ऑलमोस्ट एक महीना पहले, एंड मैंने आपको तब बोला था स्पॉन्सर्ड नहीं है, मैं खुद का पैसा इसमें डाल रहा हूँ। तो that project was Spintop, वो अभी चल रहा है फिफ्टी एक्स। जब मैंने शेयर किया था प्राइवेट सेल के प्राइस से पचास एक्स पे चल रहा है वो, public सेल का आपको एग्जैक्टली मुझे चेकआउट करना पड़ेगा। तो Spintop खुद का पैसा मेरा लग रखा है, बाय द वे मैं आप लोगों को इनका इनफैक्ट फ़ायदा बताता हूँ। मेरा, मैंने Spintop के बारे में बात क्यों कर रहा हूँ वो भी आपको बताता हूँ। डीफाई इज समथिंग जो क्रैश में फिर भी चलता है, मेटावर्स भी चलता है, बट मेटावर्स में स्पेसिफिक टाइप ऑफ टोकन चलता है। बट डीफाई में एक बहुत स्पेसिफिक चीज़ चलती है, वो है क्या होता है जब मार्केट डाउन होती है तो लोग क्या करते हैं, लोग लिक्विडिटी फार्मिंग ज़्यादा करते हैं, पूल्स में पैसा ज़्यादा डालते हैं। तो एक ऐसा कोई प्रोजेक्ट हो जो अच्छा हो, जिसकी टीम अच्छी हो, जिसमें हम गेमिंग भी कर सकें अगर ज़रूरत पड़े, एंड हम डीफाई का लेयर भी उसमें हो, तो that is a very interesting use case and a very interesting problem that has been और that is being solved. And Spintop में वो है, मैं इसलिए Spintop को यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ एज एन एग्जाम्पल। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं Spintop का इन्होंने डेक्स निकाला है, डेक्स में जाऊँ तो यहाँ पे मैंने अभी कुछ पूल में डाला नहीं है, मैं डालूंगा, आई एम प्लानिंग दैट, क्योंकि मेरे को खुद को अभी जैन में जो है एलोकेशन है अवेलेबल। पूल 115% मेरे को APR देता है इनका पूल, तो मैं यहाँ पे स्टेक कर सकता हूँ मेरे स्पिन, तो I will stake of course. But अगर हम इनके नेटवर्क की एक्चुअली Spintop नेटवर्क की बात करें यहाँ पे, let me open that up. Network की अगर बात करें तो यहाँ पे गेमफाई है, तो क्या है यहाँ पे अगर हम इनकी जो NFTs हैं हमारे पास, तो हम मल्टीपल गेम्स जो हैं उन NFTs के साथ यहाँ पे खेल सकते हैं। उसके अगेंस्ट आप देखो यहाँ पे हम लोगों को डीफाई का एक लेयर है। तो ये एक ऐसे प्रोजेक्ट्स जो डीफाई और एनएफटी और गेमिंग इनको मिक्स कर रहे हैं। और एग्जाम्पल्स अगर लेना चाहो तो मैं आप लोगों को और एग्जाम्पल दिखा सकता हूँ। इसमें कुछ हद तक, कुछ हद तक यहाँ पे Rune can be an example, ठीक है, ऑफ ऑफ समथिंग सिमिलर। इलूवियम है, Axie इन्फिनिटी की खुद की स्टेकिंग है, जो आप लोगों में से बहुत सारे लोग मुझे मालूम है बाइनेंस वगैरह में कर रहे हो, right, Axie staking. So all of these things. Again there is also an interesting एक और चीज, YGG yield guild games, वो स्टेकिंग में नहीं है बट वो kind of investing into metaverse and gaming ecosystem है। तो ये टाइप के जो थोड़े से हट के चीज़ें दे रहे हैं या एक एडिशनल चीज़ दे रहे हैं, आप ये देखो बेसिकली अपने को देखना क्या है कि यार जब क्रैश आएगा तो लोगों को किस चीज़ की ज़रूरत होती है। क्रैश में लोगों को पैसे की ज़रूरत होती है, और पैसा कहाँ से आएगा? स्टेकिंग से आएगा, प्ले टू अर्न से आएगा। अब कोई प्रोजेक्ट है जो दोनों को इकट्ठा कर रहा है, दैट कैन वर्क, बट उसमें अब जैसा कि मैंने आपको बताया, मैंने टेलीग्राम में शेयर किया था कि फर्स्ट स्टेप क्या होता है फंडामेंटल एनालिसिस का, राइट। वो फर्स्ट स्टेप से आप स्टार्ट कर सकते हो, उसके बाद आप टीम का देख सकते हो, रिसर्च कैसे करना है उस पर मैं आने वाले दिनों में वीडियोस बनाने वाला हूँ। स्टॉक्स में भी आप में से बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड हैं तो फाइनेंशियल फंडा चैनल है अपना, मैं आपको फटाफट दिखा देता हूँ, वो भी आप देख सकते हो यहाँ पे, क्योंकि फाइनेंशियल फंडा चैनल जो है, let me open it up. तो फाइनेंशियल फंडा चैनल का एम यही है कि हम लोग पैसा बनाने के बारे में बात करेंगे, बचाने के बारे में बात करेंगे, बढ़ाने के बारे में बात करेंगे, राइट। तो यहाँ पे मैं आज ही सुबह एक वीडियो डाला है, how to be financially free in your twenties. तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा स्टॉक्स कैसे रिसर्च करने हैं, क्रिप्टो कैसे रिसर्च करना है, वो वीडियो मिल जाएगा। तो वहाँ से आप स्टार्ट कर सकते हो and you can start learning कि यार ये प्रोजेक्ट कैसे काम करता है, ये ऐसा यूज़र को क्या देता है कि उसको बुल मार्केट में भी फ़ायदा हो, बेयर मार्केट में भी फ़ायदा हो। और एक चीज़ है जो चार्ली मंगर बोलता है और इवन वॉरेन बफे बोलते हैं, invest in a business which even fools can run. मतलब क्या? मतलब वो प्रोजेक्ट ही ऐसा हो, वो कॉन्सेप्ट ही ऐसा हो कि उसको चलाने वाली टीम अगर थोड़ा सा दिमाग से कम भी हो, उन्होंने आइडिया लिया है, राइट, चलाने वाला बंदा, टीम अगर दिमाग से थोड़ा कम भी हो तो भी वो अपने आप कम्युनिटी के बेस पे चलता रहे या जनता के बेस पे चलता रहे, right, which in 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 their thing they mean कि सिंपल बिजनेसेस, राइट। तो वो वाले एंगल से आप देखो क्या काम आ सकता है। Seedify fund is huge, right. Seedify fund ऐसा है जो बेयर हो या बुल हो, एक्चुअली यूजुअली क्या होता है गेमिंग प्रोजेक्ट्स ना जो बुल मार्केट के हिसाब से अपना रिलीज और लॉन्च जो है प्लान करते हैं नॉर्मली हिस्टोरिकली देख के, राइट। तो Seedify में यहाँ पे उनको फायदा हो जाता है। इसमें there is another one, Aavegotchi ghost है, गोस्ट टोकन जो है एवेगोचीज अगर आप करते हो वहाँ पे भी सिमिलर जो है फंडा आपको डीफाई वाला फंडा अवेलेबल है, राइट। तो ऐसी बहुत सारी यहाँ पे चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं जिसमें डीफाई भी आता है, एनएफटी भी आता है। Altura is a huge example of this as well. Altura के बारे में मैंने बहुत बात की है, आप में से बहुत सारे लोगों ने ट्वेंटी थर्टी फोर्टी एक्स भी बनाया है एल्ट्यूरा पे जब से मैं बात करता आ रहा हूँ, like mid last year June वगैरह से बात करता आ रहा हूँ मैं, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस, सॉरी, दो हज़ार इक्कीस के जून से बात करता आ रहा हूँ। So Altura is another example of something like this. तो ये एंगल से अगर आप सोचो मेटावर्स में कौन से कॉइन्स हैं, तो लिमिटेड ही कुछ कॉइन्स हैं जो यहाँ पे आपको double triple type of layer दे सकते हैं, राइट। अब इसमें कहाँ इनहेरेंट थोड़ा सा रिस्क आ जाता है, वो आ जाता है जैसे अभी मैं Spintop की बात कर रहा था, कंपैरेटिवली छोटा प्रोजेक्ट है as as compare to let's say Axie, तो वहाँ पे वॉलेटिलिटी शायद आपको ज़्यादा देखने को मिले, राइट। एंड लॉन्च प्राइस तो ऑलरेडी फिफ्टी एक्स है, तो थोड़ा सा वॉलेटिलिटी शायद ज़्यादा देखने को मिले, but they are providing the both things. तो वहाँ पे अगर मेरे को वॉलेटिलिटी भी मिल रही है, मैं स्टेक करके छोड़ सकता हूँ, राइट। तो ये मैंने पैनकेक स्वैप के वीडियो में भी बात की है। तो ये एंगल से हम चीज़ों के बारे में सोच सकते हैं। I think this has a bit more potential. अगर हम थोड़ा सा सोच के इन्वेस्ट करें ना, तो बुल और बेयर के बीच में हम बच सकते हैं, क्योंकि, क्योंकि आपने अगर क्रिप्टो जार्गन को फॉलो नहीं करते तो कर लेना। उसने एक पोस्ट डाला था, trading is not the only way to make money in crypto. तो उसने एक वीडियो भी बनाया है उसके दूसरे चैनल पे, उसने यूट्यूब चैनल का जो पोस्ट होता है ना, कम्युनिटी पोस्ट, वो बनाया है, गो चेक दैट आउट। सिर्फ ट्रेडिंग नहीं है जहाँ से डेली पैसा आता है, प्ले टू अर्न है, डीफाई है, स्टेकिंग है, कितना कुछ है, कंटेंट क्रिएशन है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो करके यहाँ पे पैसा बनाया जा सकता है। तो हमें वो सारी चीज़ें ओपन रखनी है, अपने लिए मल्टीपल स्ट्रीम्स क्रिएट करनी है। This is one way to do that. And ऐसे कॉइन्स या रादर ऐसे projects are very important to be able to actually do that. That's it guys, ये था आज का वीडियो। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इसमें कुछ अलग आपको कुछ नया सीखने को मिला हो। एज ऑलवेज अगर वो सब आपको मिल रहा है, आपको कुछ वैल्यू मिल रही है, तो लाइक बटन पे मुक्का मार के सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड एज ऑलवेज गाइस, जाने से पहले टेलीग्राम और Twitter ज़रूर चेक कर लें, लिंक्स जो हैं आपको डिस्क्रिप्शन, पिन कमेंट वगैरह में मिल जाएंगे। This is Shivam signing off. मैं आप लोगों को मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए गाइस बाय।